सार संग्रा के टूडेज करेंड़नीट प्रग्राम में आप सभी का स्वागत है आज के मैं टॉपिक में बात करूँगा उत्राखंड में होंगे और तिस्वे राष्टी ए खेल जानते हैं चर्चा में क्यों है भारतिय उलम्पिक संग ने और तिस्वे ग्रिम्स कालिंग राष्टिय खेलों के लिए उत्राखंड को मेजबान के रोक में चुना है जो 28 चुनवरी दो हजार पचिस तक अयोजित होंगे इसके बाद अगामी सीथ कालिंग खेल होंगे जो पहली बार जम्बो और कस्मीर और लादाक के बाहर अयोजित किये जाएंगे जानते हैं इसके परमुक बिंदू के बारे में साइटीस्वे राष्टिये 25 सितंबर से 9 नौमबर 2023 तक गोवा में किया गया था राष्टिये खेल ओलंपिक मॉडल का अंश्रन करते हैं जिसका प्रात्मिक लक्ष भारत में खेल परतिभाओं की पहचान करना और उनका पोशन करना है राष्टिये खेलों में भाग लेने वाले एथलीटों को अक्सर गिम्स कालिन ओलंपिक और अन अंतराष्टिये खेल आयोजनों में भारत के भावी परतिनिधी माना जाता है मूली रूप से अखिल भारतिये ओलंपिक खेलों के रूप में जाना जाने वाला पहला संस्करन 1924 हिस्वी में लहार अब पकिस्तान में अयोजित किया गया था 1940 में बंबे अब मुंबई में 1909 संसकरन के दोरान अधिकारिक तोर पर इसका नाम बदल कर राष्टिये खेल कर दिया गया है राष्टिये खेल सुरू में हर दो बरसों में अयोजित किया जाते हैं अब बात करते हैं किस किस साल राष्टिये खेलों का अयोजित किया गया है तो 31 राष्टिये खेल 2001 में पंजाब में अयोजित किया गया था 32 दो हजार दो में आन्य परदेश में 33 दो हजार साथ में गुहाटी में और 34 दो हजार एगारा जारखंड में 35 दो हजार पंद्रा केरल में और 36 दो हजार बाइस गुजरात में और 37 दो हजार तेईस गोवा में और 38 दो हजार पचीस उत्राखंड में राष्टिये खेलों का अयोजित किया जाएगा अब बात करते हैं अभ्यास परश्ट के बारे में तो 38 दो हजार पचीस का आयोजित किस राज में किया जाएगा अप्सन ए है गोवा अप्सन भी है उत्राखंड अप्सन सी है गुजरात अप्सन दी है जारखंड तो प्लीज इस क्वेश्चन का एंसर कॉमेंट बक्स में देने का कश्ट करेंगे अगर यह हमेरा सेशन आप सभी को अच्छा लगे तो फ्लीज हमारे चैनल को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों की बीच इसे सेर करिए तब तक मिलते हैं नेक्स सेशन में खुश रहिए मस्त रहिए